आतंकी संगठनों के गाइड हाजी आरिफ को सुरक्षा बलों ने किया ढेर, पाकिस्तानी सेना में भी रह चुका है शामिल। ईडी की रडार पर शिवसेना नेता अर्जुन खोतकर के घर पर छापेमारी, आर्थिक गड़बड़ी का है आरोप। ठाणे कोर्ट ने परमबीर सिंह के खिलाफ गैर जमानती वारंट रद्द किया। किसान आंदोलन पर केजरीवाल ने मोदी सरकार को घेरा, कहा केंद्र को लगता था किसान चीखेंगे, चिल्लाएंगे और चले जाएंगे। परिवारवाद पर पीएम मोदी का हमला, कहा खुद लोकतांत्रिक कैरेक्टर खोलने वाले दल लोकतंत्र की रक्षा कैसे करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं prime TV. आइए नजर डालते हैं उत्तराखंड की कुछ खास खबरों पर। संविधान दिवस के मौके पर विधानसभा ज्वालापुर के ग्राम तेलीवाल के एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत मौजूद रहे और उनका जोरदार स्वागत किया गया। हरीश रावत ने कहा कि संविधान बचेगा तो देश बचेगा। इसी के साथ हरीश रावत ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा संविधान विरोधी है और ये लोग संविधान खत्म करना चाहती है। वहीं विधानसभा ज्वालापुर सीट पर कांग्रेस टिकट के दावेदार भूप सिंह का लोगों ने जोरदार स्वागत किया। उन्होंने कहा कि आज हमारा देश चरम सीमा पर है और ये भाजपा सरकार देश को लूटने का काम कर रही है।
संविधान दिवस मनाया और हम सब लोग आज के दिन को संविधान रक्षा दिवस के रूप में, दोनों वास्तविकताएं हैं। संविधान दिवस है, महान संविधान हमको त्रिमूर्ति गांधी, अंबेडकर, नेहरू की देन और एक ऐसी अद्भुत then है जिसने भारत को एकता के सूत्र में बांधकर महानता के रास्ते पर आगे बढ़ा। लेकिन आज ये भी एक वास्तविकता है कि सामाजिक न्याय और आरक्षण के महान सिद्धांत पर आज चोट पहुंच रही है, उसको कमजोर करने का प्रयास हो। इसलिए हम संविधान दिवस के साथ साथ संविधान रक्षा करो दिवस के रूप में भी मना रहे हैं, क्योंकि सहिष्णुता, लोकतंत्र और सामाजिक न्याय, जिसको हम आरक्षण भी कहते हैं, ये तीनों हमारे संविधान की आत्मा है। त्रिमूर्ति गांधी, नेहरू, अंबेडकर की महानतम then.
ये संविधान बचाओ देश बचाओ प्रोग्राम है। मेरी सोच ये है कि हिंदुस्तान का संविधान बचा रहेगा तो गरीब आदमी को रोटी खाने को मिल जाएगी, नहीं तो नहीं। तुम्हें पता कि बीजेपी के लोग हर दिन इस संविधान में संशोधित कर रहे हैं अपने हिसाब से, मनुवादी पॉलिसी लाना चाहते हैं। मैं चाहता हूं कि ये मनुवादी पॉलिसी ना आए, भारत का संविधान यही रहे, यथास्थित रहे और गरीब मजदूर को उसका अधिकार और हक मिले। आप देख रहे होंगे बेरोजगारी कितना महन मुद्दा इस देश के अंदर। जो आपने रेलवे बेच ली, आपने बड़े बड़े संस्थान बेच लिए बहुत सारे, मैं उन्हें कहना नहीं चाहता। और उसके बाद जब वो चले जाएगा तो आरक्षण कहाँ बचेगा, आरक्षण आपका खत्म हो जाएगा। तो इसका मतलब संविधान के नीचे इन्होंने इसको दिमाग लगाने का काम कर दिया। तो इसको रोकना है 2022 नजदीक, और 22 के साथ साथ हमें 24 भी रोक मान के चलना है। कभी हम सोच लिया कि 22 में तो विजय होगी, हम 22 से पहले 24 की तैयारी करके चल रही है।
गन्ना पेराई सत्र शुरू होने के बाद किसानों की परेशानी बढ़ने लगी है। किसानों ने शुगर मिल प्रबंधक पर भारी गन्ना लेने का आरोप लगाया है और मिल पर मनमानी करने का आरोप लगाते हुए लिब्बे रहेड़ी गन्ना सोसाइटी समिति के बाहर प्रदर्शन किया। किसानों ने आरोप लगाया कि किसानों को समय पर पर्ची मुहैया नहीं कराई जा रही है, जिससे किसानों को गेहूं की बुआई में देरी हो रही है। मिल प्रबंधन मनमानी ढंग से भारी गन्ने की खरीद कर रहा है, जिससे वे किसानों को पर्ची समय पर वितरित नहीं कर पा रहा, जिसके कारण स्थानीय किसानों का गन्ना खेतों में ही खड़ा है। गेहूं की बुआई के समय निकलता जा रहा है, लेकिन किसानों का गन्ना समय पर नहीं लिया जा रहा है। मिल गेट पर किसान 10 से 12 घंटों तक लाइन में खड़ा रहता है।
आज यहाँ से जो उत्तम शुगर मिल है वहाँ जो क्या करते हैं कि ये मिल वाले अपने अपने ट्रोले खाली करते हैं और जो किसान हो तड़के तो रह गए यहाँ 12-14 घंटे 15 घंटे पड़ा रहा, तो सारी मैन पावर तो उसकी नष्ट होगी। तो या तो मिल वाले उसे एक का कर दे और तो ये इस तरह से इन्होंने बहुत फायदा मैंने ना पर्ची दे रहे बाहर से गन्ना बता रही किसानों की शिकायत है कि बाहर से गन्ना आ रहा तो ये गन्ना बिना टैक्स के आ रहा है। तो इस तरह की बातें यहाँ चल रही हैं। इंडेंट होने से किसान यहाँ दुखी है। आज इसी में धरना दिया चेयरमैन ने यहाँ के 2 दिन का टाइम दिया, तो 2 दिन में तो हालात सुधरेंगे, नहीं सुधरेंगे तो फिर ये अनिश्चितकालीन यहाँ धरना प्रदर्शन शुरू हो जाएगा।
किसान अभी गेहूं बुआई का जो समय चल रहा है तो किसान चाहते हैं कि उनका खेत जल्दी खाली हो जाए और पर्चियाँ अधिक मिलें और गन्ना उनका जल्दी शुगर फैक्ट्री में चला जाए, तो इसके लिए उन्होंने मांग की कि थोड़ा इंडेंट बढ़ा दिया जाए। वैसे तो मैंने आज ही बढ़ा दिया था अपनी तरफ से ही, लेकिन कल से हम मिल प्रबंधन से वार्ता करके उसको और थोड़ा गेट का।
पहाड़ों की रानी मसूरी में पुलिस को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। शहर में पिछले दिनों कई से कई चोरी की वारदातें सामने आई हैं, जिसको लेकर पुलिस पर काफी दबाव था। इसी वजह से मसूरी पुलिस ने दो युवकों को गिरफ्तार कर लिया है। मसूरी कोतवाली प्रभारी गिरीश शर्मा ने बताया कि गिरफ्तार अभियुक्तों के पास से दो LCD remote चादरें बरामद की गई हैं। इनमें से एक युवक पहले भी जेल जा चुका है। साथ ही टीमें बनाकर लगातार खोजबीन जारी ही है। जल्द ही और सफलता मिलने की भी उम्मीद बताई जा रही है।
ये पिछले 2-3 हफ्तों से मसूरी में छुटपुट चोरी की घटनाओं में इजाफा हो रहा था और ये बड़ा मोड़ के पास एक घर तोड़ करके वहाँ से LCD, TV, चादर इत्यादि कपड़े चोरी चले गए थे, जिसके संबंध में यहाँ थाने में मुकदमा लिखा गया था। तो कल हमारी पुलिस टीम ने पतारसी सुरागरसी करते हुए आज दो लड़कों को पकड़ा है, जिनसे दो LCD, remote और चादरें और कपड़े इत्यादि बरामद हैं। और इसमें से एक लड़का ऐसा है जो पहले भी चोरी में जेल जा चुका है और सज़ा भी उसको माननीय न्यायालय से हुई है। तो आज इनके विरुद्ध यहाँ आवश्यक कार्रवाई।
सितारगंज से बड़ी संख्या में किसानों का जत्था दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर आंदोलन में शामिल होने के लिए रवाना हुआ। सितारगंज के आगरा गुरु का ताल गुरुद्वारे में बड़ी संख्या में इकट्ठे हुए किसानों ने गुरुद्वारा साहिब में मत्था टेका और किसानों ने किसानों की एकता के नारे लगाए और थोड़ी ही देर बाद गाड़ी में सवार होकर आंदोलन के लिए रवाना हो गए। बता दें कि 26 नवंबर को एक साल पूरा होने पर संयुक्त किसान मोर्चा के किसानों से बॉर्डरों पर पहुंचने के लिए आह्वान किया था। इसी के तहत किसानों ने जत्थे को दिल्ली बॉर्डर पर पहुंच रहे हैं।
आज किसान आंदोलन का एक वर्ष पूरा हो गया है। 26 नवंबर को संयुक्त किसान मोर्चे के ऐलान पर सितारगंज से एक जत्था गाजीपुर बॉर्डर की तरफ रवाना है। ये सभी जो हमारे किसान साथी शहीद हुए थे उनके बलिदान के कारण और जो साथी एक साल से वहां पर डटे हुए थे उनके संघर्ष के कारण ये तीनों बिल जो हैं ये मोदी सरकार को वापस लेने पड़े। अब हमारी एमएसपी की मांग है, जब तक एमएसपी की मांग पूरी नहीं होती है किसानों के जत्थे ऐसे ही गाजीपुर बॉर्डर पर जाते रहेंगे। सरकार से मांग है कि एमएसपी जल्दी जल्दी से जल्दी एमएसपी की गारंटी का कानून बनाओ।
आंदोलन की कुछ मांगे अभी मोदी जी ने मांगी हैं, जिनमें से मानी है, जिनमें से एक है कानून की वापसी। अभी जो इस आंदोलन के दरमियान जो हमारे बेकसूर किसानों पर मुकदमे लगे, हमारे बेकसूर किसानों के जो ट्रैक्टर दिल्ली के थानों में खड़े हैं उनकी वापसी, बिजली के कानून में संशोधन, पराली का जो सबसे बड़ा मसला है उसके ऊपर अभी बातचीत नहीं हुई है, एमएसपी की गारंटी का कानून और उसके साथ साथ आंदोलन के चलते हुए जो हमारे 800 से ज़्यादा शहीद हुए हैं उन किसानों के बलिदान का जब तक ये सरकार मूल्य नहीं देती, जब तक उनके सरकार का बलिदान की मुआवजा और सब कुछ नहीं देती, तब तक ये।
चकराता वन प्रभाग रिवर रेंज डाकपत्थर वन तस्करों पर लगाम लगाने के लिए मुस्तैद दिखाई दे रहे हैं। वन तस्करों से लाखों रुपए की लकड़ी सहित वन तस्करों को जेल भेजा जा चुका है। फिर से डाकपत्थर वन क्षेत्र अधिकारी के निर्देश पर एक्शन लेते हुए वन टीम ने कई कार्रवाई की है। वन टीम ने 2 तस्करों की लकड़ी सहित गिरफ्तार किया है। वन टीम ने वाहनों को जब्त कर सीज किया और वाहन में 55 नग देवदार की लकड़ी जब्त की गई है। डाकपत्थर वन क्षेत्राधिकारी रिवर रेंज गंभीर सिंह धमांदा ने कहा कि वाहनों को लकड़ी सहित पकड़ लिया गया है। वन तस्कर पर वन अधिनियम के तहत आगे की कार्रवाई कर जेल भेजा जा रहा है।
श्री डेपो साहब के निर्देशन में टीम गठित की गई है। ये टीम लगातार वन तस्करों पर निगरानी रख रही है। इसी के तहत वन तस्करों को पकड़ने का पूरा अभियान रिवर रेंज ने चला रखा है। इसमें हमने कल रात 2 पिकअप जब्त करी हैं और मुलजिम भी गिरफ्तार किया है, उनको जेल भेजा जाएगा। इससे पूर्व भी हमने 4 पिकअप पकड़ी हैं और मुलजिम पकड़े हैं। लगभग 26 लाख की लकड़ी हमने जब्त करी है और मुलजिम को जेल भेजा है। और हमारे वन कर्मी चप्पे चप्पे पे वन तस्करों पर नज़र रखे हुए हैं और उनको पकड़ने का पूरा अभियान रिवर रेंज द्वारा चलाया जा रहा है।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पंचायत प्रतिनिधियों को बड़ा तोहफा देने का ऐलान किया है, जिसके तहत ग्राम प्रधानों को 10,000 प्रोत्साहन राशि दिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ जिला पंचायत अध्यक्षों को राज्य मंत्री का दर्जा देने का फैसला किया गया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि कोरोना काल के दौरान उत्तराखंड के ग्राम प्रधानों ने बेहतर कार्य किए हैं, जिसके लिए उन्हें 10,000 की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। बता दें कि पिछले दिनों मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पंचायत प्रतिनिधियों को मानदेय बढ़ाने का तोहफा दिया था। जिला पंचायत से लेकर प्रधानों तक का मानदेय सरकार ने बढ़ाया था। मुख्यमंत्री ने बताया कि तमाम ग्राम प्रधानों ने कोरोना काल में बेहतर काम किया है, ऐसे में सरकार उनके काम को देखते हुए उन्हें प्रोत्साहन करना चाहती है।
जो राज्य के हमारे ग्राम प्रधानगण हैं, उनकी काफी लंबे समय से मांग थी। हमारे ग्राम प्रधान संगठन के लोग आप सबके बीच में से लगातार ये बात आती थी कि आप लोगों ने बहुत विपरीत परिस्थितियों में काम किया है। मैं आज आपको कोरोना काल में किए गए इस सराहनीय कार्य के लिए 10,000 रुपए प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, इसकी मैं घोषणा करता हूं।
कोविड काल के बाद देश के नामचीन संस्था आईआईटी रुड़की में अपना 175वां स्थान दिवस धूमधाम से साथ मनाया गया। इस दौरान उत्कृष्ट कार्य करने वाले संस्था के पूर्व छात्रों को सम्मानित भी किया गया। कार्यक्रम में वर्चुअली केंद्र मंत्री धर्मेंद्र प्रधान बतौर मुख्य अतिथि रहे। वहीं इस मौके पर अपने क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले 14 पूर्व छात्रों को आईआईटी ने सम्मानित भी किया।
पहला हमारा बड़ा फंक्शन हुआ है जो कोरोना के बाद हुआ है। कोरोना से काफ़ी व्यवधान आ गया था और अब हमें खुशी है कि इतने सारे लोग शरीक हुए, सबने मास्क पहन रखा था, सारे ध्यान देते हुए सम्मिलित हुए समारोह में। ये हमारा जो समारोह था ये 175 साल के लिए था विशेष रूप से। जो 4 बजे से समारोह है वो फाउंडेशन डे है जो हम हर साल करते हैं, और जो 4 बजे वाला फाउंडेशन डे उसमें हम अपने डिस्टिंग्विश अलमनस अवार्ड्स भी देंगे, जो हमारे एलुमनाई हैं उनको भी सम्मानित किया जाएगा। और उसमें हमारे चीफ गेस्ट हैं माननीय।
रुड़की के पिरान कलियर में केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने दरगाह साबिर पाक में चादर फूल पेश कर देश में अमन की दुआ मांगी। इस दौरान हज समिति अध्यक्ष शमीम आलम ने उनका स्वागत किया। बता दें कि कलियर पहुंचे केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने दरगाह साबिर पाक पर चादर और फूल पेश किए। इस दौरान हज समिति अध्यक्ष नेतृत्व में उनका स्वागत भी किया गया।
यहाँ आता है इंसान दुआ मांगने के लिए, हमारे मुल्क की तरक्की हो, हमारे लोगों में प्यार मोहब्बत हो, भाईचारा हो, शांति हो और हम खूब भारत दुनिया में लीडर बने, ये दुआ मांगी जाती है यहाँ पे। यहाँ।
कोरोना संक्रमण बढ़ने पर देहरादून के दो इलाके फिर कंटेनमेंट जोन घोषित किए गए। दोनों इलाकों में बुधवार को कोरोना के सारे पॉजिटिव केस सामने आए थे। जानकारी के मुताबिक फरवरी महीने अब तक जिले में कोरोना को लेकर कई कंटेनमेंट जोन नहीं बना था। जिलाधिकारी डॉक्टर आर राजेश कुमार ने दून में शहरी क्षेत्र में 2 कंटेनमेंट जोन बनाए जाने का आदेश जारी किया है। बता दें कि कल कोरोना के 8 नए मरीज मिले और 31 मरीज को इलाज के बाद डिस्चार्ज किया गया। इंदिरा गांधी नेशनल एकेडमी के ओल्ड हॉस्टल FIR और Z2 और B19 Tibet colony decline Sahastradhara road Kulhal में कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति मिलने पर दोनों क्षेत्र कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं। खबर कलियर से है, जहां पर भूमि बचाओ समिति के सदस्यों हज हाउस पिरान कलियर में एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। सदस्यों ने दरगाह की मेला भूमि के 2 नंबरों पर आपत्ति जताते हुए प्रशासन से पैमाइश न करने की मांग की है। वहीं कलियर हज हाउस में भूमि बचाओ समिति के सदस्य दानिश साबरी और अब्दुल सत्तार ने इस बारे में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि तहसील प्रशासन की टीम 2 दिन पहले कलियर में दरगाह मेला भूमि की पैमाइश करने पहुंची थी, जिसका हज समिति अध्यक्ष ने स्थानीय लोगों के साथ मिलकर विरोध किया और पैमाइश रोकने की मांग भी की। उन्होंने प्रशासन पर आरोप लगाते हुए कहा कि प्रशासन जबरन इन नंबरों की पैमाइश करने पर तुला है। अगर प्रशासन इन दोनों नंबरों यानी 79 और 90 की पैमाइश करेगा तो उसके खिलाफ न्यायालय की दरवाजा खटखटाएंगे।
परिवार को दिए जाएं, हमें उसमें कोई किसी तरह की कोई आपत्ति नहीं है। माननीय उच्चतम न्यायालय ने जो भी आदेश दिया उसके इम्प्लीमेंटेशन से सबसे पहली बात हमें कोई आपत्ति नहीं है, उसका इम्प्लीमेंटेशन करा दिया जाए। अब बात दूसरी ये आती है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आपको ब्लैक मोटरसाइकिल दी गई है तो उसके एवज में आप रेड मोटरसाइकिल नहीं हथियाएंगे, उसके लिए आपको ब्लैक मोटरसाइकिल ही लेनी पड़ेगी। इन लोगों द्वारा बार बार शासन प्रशासन को गुमराह किया जा रहा है और बार बार ये कहा जाता है कि हम खतरा संख्या 79 और 90 दोनों नंबर सुप्रीम कोर्ट तक से जीत कर आ गए, जो कि सिर्फ और सिर्फ झूठ पर मबनी है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए आदेश में कहीं भी 79 और 90 नंबर का कहीं भी कोई जिक्र नहीं है।
इधर हट जाओ शाहिद भाई।
ये पूरा विवाद शुरू होता है इसमें जब सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिए तो उस जमीन पर कब्जा पाने के लिए सज्जादा परिवार ने 1304 रिट पिटीशन माननीय उच्च न्यायालय में दायर की और उस रिट पिटीशन में माननीय उच्च न्यायालय ने कहा कि आप एक प्रेजेंटेशन बनाइए, उस प्रेजेंटेशन को संबंधित सचिव को दीजिए और संबंधित सचिव जो है उसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी कि जिला अधिकारी को कब्जे के आदेश करेगा। बस यहीं से मेन षड्यंत्र शुरू हुआ। सज्जादा परिवार को इसमें वो नंबर देने थे जो ये सुप्रीम कोर्ट से जीते थे, जबकि इन्होंने उसकी बजाय मेला भूमि के नंबर दिए जिनका खसरा नंबर 79 और 90 पुराना है और बहुत सारे नंबर उनके नए बन गए। ये नंबर लिख के उन्होंने मुख्य सचिव को दिए। मुख्य सचिव ने बिना किसी जांच।
पौड़ी गढ़वाल में आयुक्त गढ़वाल मंडल रविनाथ रमन की अध्यक्षता में एनआईसी पौड़ी में जनपद की विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के संबंध में राजनीतिक दल के प्रतिनिधियों के साथ बैठक आयोजित की गई। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नियुक्त निर्वाचन नाम वाले प्रेषक रविनाथ रमन ने पुनरीक्षण प्रक्रिया की समस्त जानकारी लेते हुए राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से भी पुनरीक्षण प्रक्रिया में सक्रिय भागीदारी करने की अपेक्षा की। उन्होंने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया कि मतदाता सूची में नए मतदाताओं का नाम सम्मिलित करने को घर घर जाकर फिजिकल वेरिफिकेशन कर फॉर्म 6 भरवाएं। हरिद्वार के जिला महिला हॉस्पिटल के बाहर सरेआम महिला से छेड़खानी का मामला सामने आया है। छेड़खानी करने की वजह से महिला ने युवक की सरेराह चप्पलों से जमकर पिटाई की। वहीं सोशल मीडिया पर यह वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है। महिला का आरोप था कि युवक उसे पिछले कई दिनों से परेशान कर रहा था। छेड़खानी से नाराज महिला ने बीच बाजार युवक की चप्पलों से धुनाई कर दी थी। इस वीडियो में युवक माफी मांगते हुए भी नजर आ रहा है। शहर कोतवाली प्रभारी निरीक्षक राकेंद्र कठैत ने इस मामले पर कहा कि अभी थाने में किसी ने तहरीर नहीं दी है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
चंपावत के झनकैया में गंगा दशहरे पर नहर किनारे लगने वाले मेले में एक युवक नहाते समय डूबने से लापता हो गया। मौके पर पहुंची तहसीलदार यूसुफ अली ने बताया कि पानी में डूबे युवक की तलाश जारी है, लेकिन पानी का बहाव बहुत तेज था, जिसके कारण युवक को ढूंढने में भारी दिक्कत हो रही है। वहीं इस पर स्थानीय लोगों का कहना है कि इसमें मेला कमेटी की लापरवाही है। मेले को देखते हुए पानी का लेवल कम नहीं करवाया गया, जिसकी वजह से ये दुर्घटना हुई है।
जैसे यहाँ झनकैया मेले में हर साल मेला होता है, इसमें कोई व्यवस्था होती है, जैसे पानी भी कम होता है, 2 से 3 फीट रहता है पानी। आज जब से गंगा स्नान स्टार्ट हुआ है उसमें से एक भी बार पानी कोई कम नहीं किया गया है। उसके द्वारा आज एक हादसा हुआ है, एक लड़के की कोई पानी में गिरने के बाद क्या हुआ अभी तक उसकी डेड बॉडी का कुछ पता ही नहीं लगा है। और जैसे कमेटी में ये होता है, लड़के इधर उधर दोनों साइड लड़के रहते थे, इस बार कुछ नहीं, कोई व्यवस्था है ही नहीं। कोई डूब रहा है, मर रहा है, कोई चिंता नहीं है। पानी आज भी 10 से 11 फीट पानी है और ना कोई जाल लगा है, कोई है ही नहीं। जैसे मेले वालों ने पैसा उगाया था उसकी कोई ये नहीं, कुछ जाल लगाए, कोई रोके पब्लिक को, अंदर जा रहे हैं, पानी ज़्यादा है, रोकना चाहिए, तो कोई ऐसी व्यवस्था है ही नहीं।
ये है कि करीब 11:30 बजे जो है एक बच्चा जो है नहाते हुए तैरते हुए जो है उसमें डूब गया हैगा और जो गोताखोर हैं वो भी उन्होंने भी तलाश करा है, लेकिन पानी के थोड़ा कम होने पर भी जो है उसको निकाला जाएगा या जहाँ भी।
विधानसभा चुनाव नजदीक आते ही बीजेपी और कांग्रेस समेत कई राजनीतिक दल विभिन्न वर्गों को साधने में जुट गए हैं। दलित और शिल्पकारों को साधने के लिए अल्मोड़ा में कांग्रेस की तरफ से शिल्पकार सम्मेलन का आयोजन किया गया। आपको बता दें कि इस सम्मेलन में कांग्रेस के दिग्गज नेता हरीश रावत, यशपाल आर्य, गोविंद सिंह कुंजवाल शामिल हुए। इस दौरान कांग्रेस नेताओं ने बीजेपी सरकार पर तीखे वार करते हुए बीजेपी सरकार को दलित विरोधी बताया।
संविधान रक्षा दिवस है, इसमें हमारे शिल्पकार भाई, हमारे प्रबुद्ध जन, एक्स सर्विसमैन सब संविधान की रक्षा की शपथ ले रहे हैं और सब लोग जो संविधान समतावादी है, जो समतावादी समाज को बनाने की बात करता है, जो लोगों को आज़ादी प्रदान करता है, वो संविधान आज खतरे में है। उसकी रक्षा का संकल्प लेने हम सब लोग अरुणाबाद में आए।
गुरुणाबाज में हमारे समाज के शिल्पकार समाज के अनुसूचित जाति समाज के प्रबुद्ध लोग और यहाँ की शिल्पकार समाज की जो हमारी प्रमुख हस्तियाँ हैं और जो हमारे शिल्पकार समाज है यहाँ पर एकजुट हुआ है। निश्चित रूप से शिल्पकार समाज के उत्थान में, उन्नयन में, उनके सर्वांगीण विकास में कांग्रेस की एक बहुत बड़ी भूमिका रही है। और निश्चित रूप से मेरा मत ही नहीं, स्पष्ट हो चुका है कि भारतीय जनता पार्टी की जब जब सरकारें आई हैं, दलित शोषितों को, वंचितों को और कमजोर वर्ग को हमेशा अनदेखी की गई है। और इसका 4.5 सालों में जो मैंने देखा है, निश्चित रूप से पूरी तरह घोर उपेक्षा हुई है। और हमेशा कांग्रेस पार्टी दलितों की, वंचितों की, शोषितों की, समाज के कमजोर वर्ग की हितैषी रही है। और जो भी आज विकास हुआ है इन क्षेत्रों में, वो कांग्रेस के शासनकाल में ही हुआ है। तो निश्चित रूप से जो यहाँ की महान जनता, हमारी जागेश्वर विधानसभा की महान जनता यहाँ पर एकजुट हुई है। निश्चित रूप से एक विश्वास है कांग्रेस पर, एक आस्था है। और यह हमारा जो एक निर्णायक वोट भी है, मतदाता भी है, दलित समाज आज हमारी संख्या 19% है, ये निर्णायक वोट है। और मेरा मानना है कि पूरे प्रदेश की महान जनता ने और दलित समाज ने मन बना लिया है कि कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी है जो हमारा हित देखती है, हमारे बारे में सोचती है और ये निर्णायक वोट कांग्रेस का पक्ष में जाएगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
बहादराबाद में संविधान दिवस की पूर्व संध्या पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत गौतम रहे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि दलितों के साथ महिलाओं को भी अंबेडकर नगर के संविधान में समानता का अधिकार दिलाया है। अंबेडकर किसी जाति से, धर्म से नहीं थे। उन्होंने देश की कुरीतियों के खिलाफ संघर्ष किया। जो लोग डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को ब्राह्मण विरोधी करार देते थे, वह सिर्फ वोट की राजनीति कर रहे हैं।
नवंबर संविधान दिवस की पूर्व संध्या पर यह कार्यक्रम किया जा रहा है। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को बराबर सम्मान देने का काम किया है। पहली बार सरकार बनने के बाद में डॉक्टर अंबेडकर जी को इस पृथ्वी में पहले व्यक्ति हैं जिनको जन्मदिन पे भी याद किया जाता है, परिनिर्वाण दिवस पर भी याद किया जाता है, अंबेडकर दिवस, संविधान दिवस पर भी याद किया जाएगा। 2015 में इसकी अधिसूचना जारी हुई थी और उस अधिसूचना के तहत संविधान दिवस को मनाया जा रहा है। और अगर इसकी 2015 की आप पार्लियामेंट्री दो दिवसीय डिबेट देखेंगे तो मालूम पड़ेगा वर्तमान भारत के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। जहां कांग्रेस ने डॉक्टर अंबेडकर जी का अपमान करने का काम किया, उनके अंतिम संस्कार भी दिल्ली में नहीं होने दिए, उनसे जुड़े हुए जो भी सामान थे वो भी आज सड़ रहे हैं, दीमक खा गई है। लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने उनको सम्मान ही नहीं दिया, उनके पंचतीर्थों का निर्माण किया, पंचतीर्थों के साथ साथ में चिंचोली में सामान है उसको अच्छी देखरेख का काम किया। इसलिए 26 दिसंबर को भी नवंबर को भी हम संविधान दिवस के रूप मना रहे हैं, पूरे देश में मनाया जाएगा। डॉक्टर अम्बेडकर जी को देश को, भारत को बहुत बड़ी then है, वह नरेंद्र मोदी जी को श्रेय जाता है। यही सारे कार्यक्रम चलने वाले हैं।
उत्तराखंड की अब तक की खबरों में फिलहाल बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।